Welcome to Pariksha Institute, it's me Purushottam Kumar. दोस्तों आज मैं आपके लिए लेकर आ गया हूँ dust of snow का MCQ क्वेश्चन, जो कि आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। बाय रॉबर्ट फ्रॉस्ट के द्वारा ये आपका पोएम जो है कंपोज्ड की गई है, जो कि बहुत ही मार्वेलस पोएम है, मतलब बहुत ही अच्छी है। उसको मतलब अगर वर्ड्स में अगर मैं एक्सप्लेन करता हूँ तो वर्ड्स नहीं बचते हैं उन्होंने जो लिखा है इसके बारे में। चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन हमारा क्या है, who shook down the hemlock tree. तो हेमलॉक ट्री को मतलब जो हेमलॉक का पेड़ था उसको किसने हिला दिया था। यहाँ पर ऑप्शन आपको दिए गए हैं कई सारे, तो उसमें से बताना है आपको, सिलेक्ट करना है। क्रो, बी कुक्कू, मैना, parrots. Option number A is the right answer, crow. तो क्रो ने मतलब कौवे ने उस हेमलॉक ट्री को हिलाया था जब वो उड़कर गया था। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दिया गया है what fell on the poet. लेखक के ऊपर क्या चीज़ गिरी थी। तो सिंपल सी बात है, dust of snow है तो मतलब बर्फ़, जब बर्फ़ की जगह पर हेमलॉक का पेड़ था तो उसके ऊपर बर्फ़ ही गिरेगी, छोटी छोटी पार्टिकल्स उसके गिरे थे। तो यहाँ पर ऑप्शन आपका B is the right answer होगा आपका। डस्ट ऑफ ट्री हो ही नहीं सकती, डस्ट ऑफ रेन तो हो ही नहीं सकता, डस्ट ऑफ क्रो हो ही नहीं सकता। Option number B is the right answer. फिर देखते हैं आपका, in what mood was the poet earlier. किस प्रकार का मूड जो था वो बदल गया था जल्द ही। तो लेखक का मूड जब वो आया हुआ था वो खुशहाल नहीं था, हैप्पी भी नहीं था, प्रसन्न भी नहीं था। तो यहाँ पर आपका option number C is the right answer, sad था, वो दुखी था, और इसमें आपका बी था। तो इस तरह से आपका ये कंप्लीट हो जाता है। चलिए विजिट करते हैं नेक्स्ट पे। तो नेक्स्ट आपका क्या है, फोर नंबर दिया गया है आपका। फोर नंबर क्वेश्चन क्या है, तो फोर नंबर में देखिए चेंज his mood इसमें आपका है। तो what was the effect of the fall of dust of snow on the poet. तो लेखक का जो मूड था वो कैसे, जब उसके ऊपर dust of snow मतलब बर्फ़ के पार्टिकल्स जो कण थे वो उसके ऊपर गिरे थे तो क्या हुआ था, तो वो उसका मूड बदल गया था। मतलब option number A is the right answer होगा यहाँ पर भी। चलिए विजिट करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है वो हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है what was saved for the poet. तो लेखक ने क्या उस दिन क्या चीज़ अपनी बचा ली थी, क्रो कौवे को, ट्री पेड़ को, या फिर स्नो बर्फ को। ये उस दिन उसने जब उसका मन बदल गया तो उसने अपना एक दिन का कुछ थोड़ा सा समय उसने बचा लिया था। Option number D is the right answer. फिर है यहाँ पर नेक्स्ट आपका क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, चलिए वो भी हम लोग देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका The poet says of a day I had rued was is the meaning of the rued. तो यहाँ पर देखिए लेखक जो कहता है ऑफ अ डे, एक दिन के बारे में, I had rued, what is the meaning of rued. Rued का मीनिंग यहाँ पर क्या है, ठीक है, रूड का मीनिंग क्या है वो आपको बताना है। र्यून्ड, र्यून्ड का मतलब होता है विनाश, किसी चीज़ को डिस्ट्रॉय कर देना, और हेल्ड अ रिग्रेट पछतावा हो जाना, या फिर रूल्ड मतलब शासन करना। तो option number B is the right answer आपका हेल्ड इन रिग्रेट, पछतावे में पड़ जाना। फिर है राइम, इसमें बतानी है what is the rhyme scheme of the poem. तो इसकी राइम स्कीम की अगर बात करें तो ए बी ए बी और सी डी सी डी आपकी इसकी राइम स्कीम देखने को आपको मिल जाएगी इस पोएम में। तो आपका option number B is the right answer. फिर विजिट करते हैं नेक्स्ट पे, चलिए देखते हैं एट नंबर। एट नंबर इसमें आपको दिया गया है name the poetic device use in line and saved some part. तो इसमें जब सेम सम पार्ट्स, ये जो इसमें पोएटिक डिवाइस की अगर बात करें तो पोएटिक डिवाइस इसमें एलिट्रेशन का यूज़ किया गया है। मेटाफर तो हो ही नहीं सकता, ऑक्सीमोरॉन भी नहीं हो सकता, सिमली भी नहीं हो सकता, क्योंकि सिमली में उपमा किसी की एक जैसा बताया जाता है और मेटाफर जो होता है, मेटाफर सिमली एक जैसे होते हैं, लेकिन सिमली को पहचानने के लिए as, as so, as like जैसे शब्द इसमें आपको वर्ड्स मिल जाएंगे। मेटाफर में इन शब्दों का यूज नहीं होता है सिमली के, लेकिन इसमें एक रूपक रूप बताया जाता है, ठीक है। ऑक्सीमोरॉन जो होता है विरोधाभासी, इसमें भी आपको देखने को कुछ भी नहीं मिलेगा क्योंकि इसमें विरोध करने वाली कोई चीज़ है ही नहीं। तो यहाँ पर आ-, आपका एलिट्रेशन हो जाएगा। फिर है what does dust of snow represent. तो डस्ट यहाँ पर डस्ट कर लेना है क्योंकि यहाँ पर डस्ट नहीं है, ये डस्ट है यहाँ पर, डी यू एस टी डस्ट। तो डस्ट यहाँ पर dust of snow क्या रिप्रेजेंट कर रही है, किस चीज़ को बता रही है? तो यहाँ पर इस हीलिंग पावर ऑफ नेचर या फिर पार्टिकल ऑफ स्नो या फिर कूल वेदर। तो यहाँ पर आपका हो जाएगा हीलिंग पावर ऑफ नेचर। चलिए विजिट करते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट पे हमारा लास्ट देखिए आपका लास्ट क्वेश्चन बचा हुआ है यहाँ पर। The crow and the hemlock tree symbolise. Crow और हेमलॉक मतलब क्रो कौवा और हेमलॉक ट्री जो हैं वो किस चीज़ का सिंबल होते हैं? दुख का मतलब सारो, हैप्पीनेस, सेलिब्रेशन, डेथ, death dust of snow. तो यहाँ पर आपके देखिए, यहाँ पर बताया जाता है जो क्रो और हेमलॉक होते हैं ये सारो मतलब दुख का एक सिंबल होते हैं, मतलब ओमेन कह सकते हैं इनको, बैड ओमेन होते हैं, ठीक है, ये बैड ओमेन होते हैं जो कि दुख को रिप्रेजेंट करते हैं। तो इस तरह से आपका एक क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं। MCQ 10 क्वेश्चन मैं लेकर आया था आपके लिए, और भी आपके क्वेश्चन मैं सॉल्व करवा दूंगा, लेकिन उस, अगर आपने वीडियो को नहीं देखा है तो वीडियो को कम्प्लीटली आपको देखना पड़ेगा और दोस्तों तक शेयर करना पड़ेगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching this video.